Head constable ministerial exam के लिए हिंदी के टॉप फिफ्टी क्वेश्चन देखेंगे और टॉपिक वाइज कवर करेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक बात कहना चाहूँगा कि जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और पास में जो बेल आइकन होता है उसको भी ज़रूर दबा लें। चलिए शुरू करते हैं। तो गाइस आज के सेशन में पहला क्वेश्चन है, हिंदी की जो उत्पत्ति है वो किस अपभ्रंश से हुई है? तो देखिए इसका आंसर होगा ऑप्शन बी सौरसेरी, सौरसेनी अपभ्रंश। अगला है भाषा जिसे विश्व में सर्वाधिक लोग अपनी मातृभाषा समझकर बोलते हैं। ऑप्शन बी चीनी। निम्नलिखित में से सर्वाधिक व्यक्तियों द्वारा बोली जाने वाली जो भाषा है वो कौन सी है? ऑप्शन सी मंदारिन। संसार की भाषाओं में हिंदी का कौन सा स्थान है? ऑप्शन सी तीसरा स्थान है। बुंदेली हिंदी की एक बोली है जो पवारी और राठौरी क्या है? तो देखिए ये हो जाएगा ऑप्शन ए, ये उपबोली है, उपबोली। हिंदी किस परिवार की भाषा है? तो ऑप्शन बी भारोपीय परिवार की भाषा। प्राकृत भाषा से आशय है। ऑप्शन सी संस्कृत से पूर्व की भाषा। प्रथम प्राकृत किस भाषा को कहा जाता है? ऑप्शन डी हो जाएगा पाली भाषा को। अशोक ने अपने सभी अभिलेखों में एक रूपता हेतु किस प्राकृत का प्रयोग किया है? ऑप्शन सी हो जाएगा मागधी। पूर्वी हिंदी किस अपभ्रंश से निकली है? अर्धमागधी। अवधी का आविर्भाव कब से माना जाता है? ऑप्शन ए ईसवी सन की दसवीं शताब्दी। पद्मावत की जो भाषा है वो क्या है? ऑप्शन बी हो जाएगा अवधी। विनय पत्रिका की भाषा कौन सी है? ऑप्शन सी ब्रज भाषा। बिहारी, बंगाली, उड़िया और असमिया भाषाओं का विकास निम्नलिखित में से किससे हुआ? ऑप्शन डी मागधी। पश्चिमी हिंदी, राजस्थानी और गुजराती अपभ्रंश के किस रूप से निकलती है? ऑप्शन सी हो जाएगा सौरसेनी।
ब्रजभाषा का विकास किससे हुआ? सौरसेनी अपभ्रंश। हिंदी की विशिष्ट बोली ब्रजभाषा किस रूप में सबसे अधिक प्रसिद्ध है? ऑप्शन डी काव्य भाषा। खड़ी बोली हिंदी का पूर्व रूप है। ऑप्शन बी अवहट्ट। अमीर खुसरो के काव्य में निम्नलिखित में से किस भाषा का परिनिष्ठित रूप दृष्टिगोचर होता है? ऑप्शन ए ब्रजभाषा। किसके शासनकाल में ब्रजभाषा की विशेष उन्नति हुई? Option A Akbar. Surdas का काव्य किस भाषा में है? तो ऑप्शन डी ब्रज भाषा में है। किसमें है? ब्रज भाषा। निम्नलिखित में से किस बोली का अपना कोई साहित्य नहीं है? ऑप्शन डी बघेली। पूर्वी हिंदी की बोली कौन सी है? Option B Bagheli. पूर्वी हिंदी किस अपभ्रंश से निकली है? तो अर्धमागधी। बिहारी, बंगाली, उड़िया और असमिया भाषाओं का विकास किससे हुआ है? ऑप्शन ए मागधी। बिहारी की तीन बोलियां हैं। ऑप्शन ए मैथिली, मगही और भोजपुरी। निम्नलिखित में से कौन सी बोली अथवा भाषा हिंदी के अंतर्गत नहीं आती है? Option D Telugu. अगला है आर्य शब्द इंगित करता है, तो क्या इंगित करता है? ऑप्शन डी श्रेष्ठ वंश को इंगित करता है। अपभ्रंश और हिंदी के बीच के समय को क्या कहते हैं? तो संक्रांति काल कहते हैं। सामान्य अर्थ में हिंदी के अंतर्गत कितनी बोलियां हैं? तो ऑप्शन डी अठारह। अगला है क्वेश्चन आपका, काव्य विभक्ति या पोएट्रिक एक्सप्रेशन के रूप में उर्दू का प्रयोग करने वाला पहला लेखक था। ऑप्शन ए अमीर खुसरो था। कौन था? अमीर खुसरो। कश्मीर में राजभाषा है। Option B Urdu. Urdu किस भाषा का शब्द है? तुर्की। निम्नलिखित में से कौन एक सूफी कवि नहीं था? Option D Amir Khusro.
निम्नलिखित मुसलमान विद्वानों में से हिंदी साहित्य के लिए किसका सबसे अधिक महत्वपूर्ण योगदान है? ऑप्शन सी अब्दुल रहीम खान खाना। पुष्टि मार्ग के दर्शन का प्रारंभ किसने किया? तो वल्लभाचार्य ने किया था। ऑप्शन ए वल्लभाचार्य। हिंदी का प्राचीनतम रूप मिलता है। ऑप्शन ए ऋग्वेद में मिलता है, ऋग्वेद। आप हिंदी को नीचे लिखे वर्गों में से किस वर्ग में रखेंगे? ऑप्शन सी भाषा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खड़ी बोली का सबसे पहले प्रयोग किसने किया? तो ये किया था ऑप्शन ए अमीर खुसरो खुसरो ने। हिंदी का पहला समाचार जो पत्र है वो कौन सा है? ऑप्शन बी उदंत मार्तंड। सत्यार्थ प्रकाश की जो भाषा है वो क्या है? ऑप्शन सी हो जाएगा खड़ी बोली। सत्यार्थ प्रकाश की भाषा है ऑप्शन सी खड़ी बोली। भारतेंदु ने किस पत्रिका का संपादन किया? तो देखिए ये किया था ऑप्शन सी कवि बचन सुधा। कवि बचन सुधा नामक पत्रिका का संपादन किया था भारतेंदु हरिश्चंद्र ने। बिहारी किस राजा के दरबारी थे? ऑप्शन ए राजा जयसिंह। हरिवंश राय बच्चन कृत क्या भूलूं क्या याद करूं निम्नलिखित में से क्या है? तो ऑप्शन सी हो जाएगा आत्मकथा। राजभाषा का सही अर्थ है तो ऑप्शन डी हो जाएगा इसका सरकारी कार्यालयों में प्रयुक्त होने वाली भाषा। संविधान के किस अनुच्छेद में कहा गया है कि संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी? तो ऑप्शन ए तीन सौ तैंतालीस। संविधान के अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस के अनुसार कितनी अवधि के लिए संघ शासकीय प्रयोजनों के लिए अंग्रेजी का अंग्रेजी भाषा का प्रयोग करता रहेगा? ऑप्शन बी पंद्रह वर्ष। संविधान की आठवीं अनुसूची में भी निर्दिष्ट अठारह भाषाओं में कौन सी भाषा नहीं है? मैथिली। संविधान के अनुच्छेद तीन सौ चौवालीस एक के अनुपालन में भारत के राष्ट्रपति ने राजभाषा आयोग का गठन कब किया था? सन उन्नीस सौ पचपन में। और आज का लास्ट क्वेश्चन है, आधुनिक देवनागरी का प्राचीन रूप है ब्राह्मी। तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही। थैंक यू, धन्यवाद।